So hey guys welcome back on Palworld and आज हम इस गेम को खेलने वाले हैं 300 डेज के लिए। आप लोगों को तो पता ही है मैं इस गेम को 100 डेज एंड 200 डेज के लिए खेल चुका हूँ, जिनकी वीडियो मेरे चैनल पे है, जहाँ पर हमने अपनी जर्नी की शुरुआत की थी। हमने बहुत से न्यू पल्स को कैच किया, उसी के साथ हमने एक बहुत ही बड़े बेस को बनाया जहाँ पर बहुत से पल्स हैं एंड then हम बहुत से बॉसेस के साथ भी लड़े थे जो कि बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, बट हमारे पल्स की बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद हमने लकीली उनमें से बहुत से को कैच किया एंड कुछ नहीं तो हमारी फाड़ दी थी। एंड ऐसे ही हमारी जर्नी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ती गई, हमने बहुत ज़्यादा मज़े किए एंड हमने अपने बेस को बहुत ज़्यादा डेवलप किया एंड वहीं पर हमारी वीडियो एंड हो गई थी। So hey guys, I am Alex and welcome back on Pocket 5। तो चल चलते हैं Palworld के अंदर। तो तुम्हें याद ही होगा कि अगले वीडियो में हमने अपना न्यू बेस बनाया था, जहाँ पर हमने पल के सोने के लिए काफ़ी बेड लगाई, ऑल्सो हमने कुछ खेती बाड़ी की जहाँ पर पैनकिंग पानी दे रहा है एंड ऑल्सो ये रहा मेरा राजमहल एंड उसी के साइड में अपना ब्रीडिंग फार्म जो भी अभी बेकार पड़ा हुआ है, बट उसी के साइड में तुम्हें देखने को मिलेगा अपना क्राफ्टिंग एरिया जहाँ पर अभी कोई काम धाम नहीं कर रहा। तो अगले वीडियो के बाद ऑफ रिकॉर्डिंग टाइमिंग में मैंने कुछ ग्राइंडिंग की जिसमें मैंने अपने हॉर्स की सैडल बनाई जो कि एक्चुअली मेमोरी से भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। एंड उसी वक्त ही ना हमारी डार्क ह्यूज एग जो है ना वो इंक्यूबेट हो चुकी थी, तो मैंने उसे हैच किया एंड उससे एक बहुत ही खतरनाक लेजेंडरी टाइप का स्कॉर्पियन निकला जो कि देखने में काफी ज्यादा खतरनाक था एंड ये साइज में भी काफी ज्यादा बड़ा था। बाय the way then फिर मैं अपने बेस में टहल ही रहा था कि मेरे को देखने को मिलता है कि मेरा मेमोराइज कितने छोटे से टब में नहा रहा है। मैंने इसके नहाने की एबिलिटी को और ज्यादा एनहांस करने के लिए हाई क्वालिटी हॉट स्प्रिंग को क्राफ्ट किया, जो भी है ये हॉट स्प्रिंग बहुत ज्यादा ऑसम लग रहा है देखने में। इन सब के बाद मैंने अपने सारे आयरन को रिप्टाइल से मेल्ट करवाई, जिसके बाद मैंने इन सारे आयरन इंगट से बनाने लग दिया था बहुत सारे हाइपर स्पीयर एंड लकीली सुबह तक सारे क्राफ्ट भी हो चुके थे, तो मैं इनको लेके अब सफर में निकलने वाला था। तो इस बार मैंने डिसाइड किया था कि मैं टॉप राइट के अनसीन एरियाज में जाऊंगा जहां पर मैं पहले नहीं गया। तो फिर क्या था, मैं वहां पे टेलीपोर्ट हो गया एंड अपनी न्यू जर्नी पे निकल पड़ा, जिसके स्टार्टिंग में कुछ मधुमक्खियों ने मुझ पर हमला कर दिया एंड ये कुछ ज्यादा खतरनाक था because ये लोग मेरे पास आकर ना गोल गोल घूम के मुझे कहीं जाने भी नहीं दे रहे थे एंड फिर ये ब्लास्ट भी हो गए। लेकिन कितना खतरनाक चीज़ है। बट लकीली वोल्ट्रोप की तरफ फटने से पहले मैंने इनमें से एक को कैप्चर कर लिया जो कि काफ़ी ईजी था। इसके बाद कुछ बंदरों के झुंड ने हम पे हमला कर दिया था, जिनमें से एक को तो मेरे पल ने बहुत इजीली निपटा दिया एंड आफ्टर दूसरे वालों को भी निपटाने वाला था कि मैंने सोचा अगर मैंने इसे कैच नहीं किया तो काफ़ी लेट हो जाएगी। तो फिर क्या था, मैंने इसे कैप्चर करने के लिए बॉल फेंका, बट उसी बीच उसका बड़ा भाई उसे बचाने के लिए आ रहा था, तो मैंने उसे भी बहुत गंदा कूटा एंड उसके बाद उसके ऊपर भी पल्स पे थ्रो करके उसको भी बहुत ईजी तरीके से कैप्चर कर लिया। ओके डन, लेट्स गो, हो चुका ये। बाय the way then फिर मैंने बहुत ही ज़्यादा जर्नी की जहाँ पर मैं उड़ता भी गया एंड उसी वक्त मुझे एक एग दिखा। अब मैं तुरंत इस एग की ओर रश कर दिया एंड मुझे पता चला कि ये एक कोई नॉर्मल एग नहीं है, ये एक ह्यूज ग्रासी एग था। मतलब तुम समझ सकते हो कितना खतरनाक पल निकलेगा इससे। बट फिलहाल मुझे इसे इंक्यूबेट में फेंकने का टाइम नहीं है because मुझे एक बॉस को ढूंढना है, तो मैं बहुत आगे निकल पड़ा एंड मुझे यहाँ पर एक लावा बायोम देखने को मिला। ये अगले वाले लावा बायोम से कुछ अलग था, मतलब एक कुछ छोटा ही लावा बायोम था जहाँ से थोड़ा लावा बह रहा था, तो मैं नीचे चला गया एंड यहाँ पर मुझे दो खतरनाक पल देखने को मिले जिनको शूट करने के बाद लिटरली वे पीछे पड़ गए थे। बट इनमें से एक को जैसे तैसे मैंने कैच किया, दूसरा वाला तो पता नहीं हवा में कहीं हवा हवाई हो गया, मतलब कहाँ गया भाई वो, ओ, ओ देखो ऊपर में भाई वो। इन सब के बाद मैं लावा बायोम के और अंदर निकल पड़ा हीट रेजिस्टेंस आर्मर के साथ, बट थोड़ा आगे जाने के बाद ही मेरे और मेरे हॉर्स के शरीर में आग लग गई, तो मुझे अपने जान बचा के तुरंत यहाँ से भागना पड़ा। जिसके बाद मैंने आसमानी सफर बहुत ज़्यादा की एंड उसी बीच मुझे एक डंजन मिल चुका था जो कि एक बॉस का होता है। फिर मैंने तुरंत इस डंजन में रश कर दी एंड ये था सी रिलम ऑफ द स्विफ्ट। तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। लेकिन इसके पास में एक टेलीपोर्टर था जिससे मैं अपने वेस्ट में निकल पड़ा और अपने ह्यूज ग्रासी इक को इंक्यूबेट होने के लिए रख दिया। जिसके बाद इसे थोड़ी कोल्ड लग रही थी तो मैंने यहाँ पर कुछ आग बाग लगा दिया था कि इसे कोल्ड ना लगे। एंड मैं निकल पड़ा बॉस के डंजन को, बट उसी बीच मुझे एक क्वीन बी देखने को मिली जो कि एक्चुअली थोड़ी बहुत रेयर होती है। तो फिर क्या था, मैंने इसके साथ बैटल शुरू कर दी, जिसके बाद इसका सिपाही मुझसे ब्लास्ट हो गया, बट क्वीन भी ब्लास्ट नहीं हो सकती, तो लकीली मैंने इसको लो कर दिया था। जिसके बाद मुझे काफ़ी सारे पल्स पर लगे एंड मैंने काफ़ी सारे पल्स पर फेंके भी, जिनमें से एक में जैसे तैसे कैप्चर हो गई। बाय the way इन सब के बाद मैं डंजन में एंट्री मारी एंड पता नहीं डंजन के अंदर एक सिंड्रस था जो कि एक ग्रासी टाइप का था। Palworld वालों थोड़ा तो शर्म कर लो यार, मतलब पूरा सिंड्रस को ही ग्रासी कर दिया इनने। बट जो भी हमने इसके साथ बैटल शुरू की एंड इस पर काफ़ी कम डैमेज पड़ रहा था, बट हमारी गोली मैंने तुरंत इसके ऊपर चलाई। एंड पता है मैं इस बार अपने ग्लाइडर ईगल को नहीं लेके आया था, जिसके खातिर मैं इसके अटैक को डॉज भी नहीं कर पा रहा था। एंड ये मेरे को बहुत गंदा कूट रहा था। लकीली एक बार तो मैं मरते मरते बचा था, लिटरली मेरी एचपी देखो कितनी लो है। बट then फिर कुछ देर बाद मैं फिर से मरने वाला था, बट लकीली मेरे पल ने लिटरली यहाँ पर मुझे बचा लिया उसके अटैक से। एंड आफ्टर डेट हमने इसे काफ़ी ज़्यादा ही लो कर दिया था। एंड अब इसे कैच करने का टाइम आ चुका था, तो मैंने यहाँ पर हाइपर पल्स पर फेंके, बट ये तो था एक बॉस, एक पल्स पर मैं कैसे आने वाला था, तो मुझे काफ़ी पल्स पर लगे एंड लास्ट में ये कैच हो ही गया। एंड फाइनली से हमें ग्रासी सिंड्रस मिल चुका है। मेरे फिर मुझे वेस आने के बाद पता चलता है कि इसके hand work 3, planting 2, wood cutting 2, transporting 2 and gathering 3 है भाई, जो कि इसे वेस्ट के लिए बहुत ही एक मस्त पल बनाता है। तो मैं इसे तुरंत अपने वेस्ट में छोड़ देता हूँ काम करने के लिए। मेरे भी अगले वीडियो के एंड में तुम्हें याद होगा हम आइस टावर के बॉस से हार गए थे, तो फिलहाल मैंने सोचा जाके उससे पहले कूदते हैं। तो फिर क्या था, मैं टेलीपोर्ट हो गया आइसिकल टावर के पास ही एंड निकल पड़ा आइसिकल टावर के लिए, जहाँ पर उसके अंदर जाने के बाद मैंने इस लड़की से बैटल शुरू कर दी। अब ये तो आ गई थी अपनी ये त्रिशूल या क्या पता नहीं इसके हाथ में लेके, एंड उसके बाद उससे हमारी बैटल शुरू हो गई। इस बार मैं अपने फायर पल को साथ लेके आया था, मतलब इसकी बहुत गंदी फटने वाली थी। तो फिर क्या था, मैंने फायर पल ने आती अपना धमाका शुरू कर दिया एंड लिटरली मेरा डैमेज भी इसके ऊपर 1300 की लग रही थी, मतलब देख रहे हो कितना मस्त है। तो फिर क्या था, मैंने उसे दोबारा से ऐसे शॉट दी एंड ऑल्सो अपने हैंड गन से भी इसे हेड शॉट देता जा रहा था। एंड जब ये मेरे को मारने के लिए आ रही थी ना, मैं भाग जा रहा था एंड ऐसे मैं इसे काफ़ी ज़्यादा डैमेज दे पा रहा था हर बार इसके हेड शॉट देते देते। तो फिर क्या था, ऐसी हमारी बैटल काफ़ी देर तक चलती है, मैं इसे काफ़ी ज़्यादा हेड शॉट देता हूँ, बट ऑफकोर्सली मैं गन की एमओ काफ़ी कम लाया था। कुछ देर बाद गन की एमओ खत्म हो जाती है एंड मुझे बो एंड एरो पर डिपेंड होना पड़ रहा था, बट उसके सहारे मैंने काफ़ी देर की फाइट के बाद फाइनली से लिली एंड लिलियन को हरा डाला, मतलब ये बॉस किल हो चुकी है। अगली बार तो बस मैं अपने फायर पेल को नहीं लाया था लड़की, इसलिए तो जीत गई थी, बट इस बार तो हम ही जीते हैं। इसको मारने के बाद मैं तुरंत इसके टावर के ऊपर टेलीपोर्ट हो गया, जहां पर मैं चेकआउट कर ही रहा था कि मेरे को एक आइस डंजन देखने को मिला। एंड उसके बाद मैं ऐसे इधर देख रहा था वापस से कि मुझे और एक डंजन देखने को मिला। बाय the way फिलहाल मैं डिसाइड किया कि मैं आइस डंजन की ओर जाऊंगा, तो मैं उसके लिए निकल पड़ा, बट उसी रास्ते में मुझे एक अलोलन नाइनटेल जैसी फॉक्स देखने को मिली, जिसको थोड़ा डैमेज करके मैंने कुछ ही पल्स फायर के अंदर इसे फाइनली कैच कर लिया, जो कि काफी ईजी था। एंड इन सब के बाद में फाइनली से कुछ ट्रैवल करने के बाद आ चुका था उस डंजन के पास, बट यहाँ पर एक लेजेंडरी पर्ल का स्टैचू था।
I don't know कौन है बट शायद से गेम के एंड में ये हमें मिलने वाला है। बाय the way then मैं इस बॉस की लेवल चेक करने लगा एंड ये लेवल 40 का था, मतलब अपनी औकात से तो फिलहाल बाहर है because हम लोग बस लेवल 32 के हैं। तो मुझे उससे बैटल करने के लिए थोड़ी लेवल अप एंड प्रिपरेशन की जरूरत पड़ेगी। तो मैं घर वापस जा ही रहा था कि मुझे और एक एक दिखा एंड लकीली ये भी एक ह्यूज ग्रासी एग था। तो इसको लेकर मैं खुशी के मारे निकल पड़ा। काफी देर तक सफर करने के बाद मुझे एक टेलीपोर्टर मिला जिसके सहारे मैं घर पे आके दूसरे ह्यूज ग्रासी एग को भी इंक्यूबेट होने रख दिया। एंड फिर मैं तुरंत चला गया अपने राजमहल में सोने, जहाँ पर मुझे एक बहुत अच्छी नींद आई। एंड नेक्स्ट सुबह मैं नहाने जा ही रहा था कि यहाँ पर मेरी कैटरस नहा रही थी। यार ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट है, प्लीज़ इसके खातिर सब्सक्राइब कर दो। कुछ देर बाद मेरे बेस में कुछ लोगों ने हमला कर दिया था, बट देखो यहाँ पर मैं मेमोरेश कैसे मजे से नहा रहा है, बट फिर ये अचानक उठ के एक हमला करता है ना एंड इन सारे लोगों के वाट लगा देता है। मतलब इसने अकेले ही सबको लो कर दिया था। तो फिर मैंने खुद कुछ एमओ को क्राफ्ट किए एंड कुछ मैंने पल से करवाए, जिसके बाद अब मैं फाइनली से रेडी हूँ दूसरे अल्फा पाल को हटाने के लिए। तो मैं निकल पड़ा था दूसरे डंजन की ओर, जो कि हमें टावर के ऊपर से दिखा था। एंड इसके पास जाने के बाद मेरे को देखने को मिलता है कि ये डंजन है the seed of of the guardian का। तो फिर मैं तुरंत इसके अंदर एंट्री लेता हूँ। मैंने शॉटगन से टपली देके बैटल की शुरुआत की एंड then मैंने देखा कि इसकी लेवल 38 है, जो कि काफी ज़्यादा ओवर पावर्ड है। बट फिर मैंने पल ने जल्दी से इसे ऊपर की साइड उछाला एंड अब मेरे पास ग्लाइडर ईगल था, तो मैं इसके अटैक से बहुत इजी तरीके से बच गया भाई, वरना मैं मरने वाला था ये पर। एंड अब मैं इसके हर एक अटैक को डॉज करके इसके ऊपर आराम से गोलियां बरसा रहा था, बट इस पर डैमेज ही नहीं पहुंच रही भाई। अगले वाले में 300 पहुंची थी हैंडगन से, एंड इस पर पता नहीं 16-17 की डैमेज पहुंच रही है। एंड इसने मेरे फर्स्ट पल को लगभग मार ही दिया था। तो मैंने तुरंत अपने पल को चेंज किया, बट उसी बीच इसके टॉर्नेडो से मैं हिट हो गया एंड लिटरली वन हिट किल। भाई ये गार्डियन मेरे लेवल से तो कुछ ज़्यादा ही पावरफुल है, मतलब मुझे इसको हराने के लिए काफ़ी ग्राइंड करना होगा। फिर क्या था, मैं घर में वापस आता हूँ एंड ग्राइंडिंग के लिए मुझे बहुत न्यू चीज़ बनानी पड़ेगी, जिसके लिए मुझे बहुत सारे आयरन इंगट की जरूरत है। तो फिलहाल मैंने सोचा मैं एक ऑटोमेटिकली आयरन फार्म बनाऊंगा, जिसके लिए मैं निकल पड़ा एक ऐसी जगह ढूंढने जहाँ पर बहुत से आयरन हो। बट लकीली कुछ देर ढूंढने के बाद मुझे ऐसी एक जगह मिल गई जहाँ पर काफ़ी सारे आयरन और थे एंड लकीली बहुत सारे कोल भी थे जो कि हायर लेवल मटेरियल है। एंड लकीली मैंने अपने बेस को इतना अपडेट कर लिया था कि मैं अपने सेकंड बेस को बना सकता हूँ। तो फिर क्या था, मैंने अपने सेकंड बेस को बनाया, जिसके पास भी मैंने एक चेस्ट रख दिया, जिसके बाद मैं इस बेस में सारे अपने माइनिंग पल्स को छोड़ देता हूँ ताकि लोग काम कर सके। एंड फाइनली से अब मेरा माइनिंग बेस रेडी है। यहाँ पर मेरे माइनिंग पल्स आयरन्स को माइन करेंगे एंड दूसरे पल्स उन आयरन को लाके चेस्ट में रखेंगे, जिससे कि फाइनली से मुझे अनलिमिटेड आयरन मिल सकता है। मुझे फिर इन पल्स के सोने के लिए मैंने इन्हें काफ़ी सारे बेड दी एंड ऑल्सो इन्हें जिंदा रहने के लिए खाने की भी जरूरत है, तो मैंने यहाँ से प्लांटिंग वाली एरिया लगा दी एंड ऑल्सो सीड लगाने के लिए एंड वाटरिंग के लिए एक ग्रास एंड वाटर टाइप पल को भी छोड़ दिया। एंड अब ये मेरा माइनिंग बेस बिल्कुल तैयार है अनलिमिटेड आयरन प्रोड्यूस करने के लिए, जो कि ये कर भी रहा था। देख रहे हो मेरे कुछ पल्स माइन कर रहे हैं एंड फ्लाइंग पल्स उन माइन की हुई चीज़ों को लाके रख रहे हैं। बाय the way इन सब के बाद मैं अपने मेन बेस में वापस आता हूँ, जहाँ पर मैं अनलिमिटेड स्टोन माइनिंग की फार्म बनाता हूँ, जहाँ पर मेरे पल्स आराम से स्टोन माइन कर सके। बट उसी बीच ही मेरा ह्यूज एग इंक्यूबेट हो चुका था, जिसके बाद मैंने इसे हैच किया एंड इसे क्वीन बी निकली, जो कि लिटरली यूजलेस है। एंड बैड लक यहीं पर नहीं रुका, मेरे दूसरे एग से भी सेम क्वीन बी निकली। ह्यूज एग से दो यूजलेस प्राणी के निकलने के बाद मैं काफी ज्यादा डिसअपॉइंटेड हो चुका था। एंड अब मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैं अपने खुद के पल्स की ब्रीडिंग करवा के एक खतरनाक एग निकालूंगा। बट ब्रीडिंग के लिए केक चाहिए एंड केक बनाने के लिए एग, हनी एंड मिल्क चाहिए होता है, जो कि काफी ज्यादा मुश्किल से मिलता है। बट मैंने सोचा क्यों ना इसके फार्म बना लिया जाए। तो मैं एक खुली जगह ढूंढने निकल पड़ा जहाँ पर मैं अपने फार्म बना सकूं एंड लकीली ऐसी जगह मुझे मिल भी गई। तो फिर क्या था, मैं यहाँ पर और एक बेस बनाने लगा बट मैं यहाँ पर बेस बैठा ही नहीं पा रहा था। एंड then फिर मुझे पता चला कि मेरा मेन बेस इतना लेवल अप नहीं हुआ कि मैं तीन बेस अब तक बना सकूँ। That's why फिलहाल मैं ये फार्म नहीं बना सका। बट फिर मैंने देखा कि अगर मैं अपने मेन बेस को और एक बार अपग्रेड कर लेता हूँ तो मैं तीन बेसेस को बना सकता हूँ। एंड अपने मेन बेस को और एक बार अपग्रेड करने के लिए बस हमें वेपन असेंबली लाइन को क्राफ्ट करना है। तो फिर क्या था, मैंने तुरंत ही वेपन असेंबली लाइन को अनलॉक किया। बट इसको बनाने के लिए अपने पास कील की कमी पड़ रही थी तो मैंने काफ़ी सारे कील यहाँ से क्राफ्ट कर लिए। जिसके बाद फाइव तरीके से मैंने इस चीज़ को बना डाला। जिसके बनने के बाद फाइव तरीके से मैं इस पर काफ़ी सारे न्यू वेपन्स को क्राफ्ट कर सकता हूँ। बट जो भी हो, फिर मैंने तुरंत अपने बेस को अपग्रेड कर दिया लेवल 15 में एंड अब मैं तीन बेसेस को क्राफ्ट कर सकता हूँ। तो फिर क्या था, मैं उसी जगह पे वापस निकल गया एंड मैंने यहाँ पर अपनी थर्ड बेस सेटअप कर दी। एंड फिर मैंने यहाँ पर तीन अलग अलग फार्म लगा दिए, जिसके बाद मैंने यहाँ पर काफी सारे बेड के साथ साथ दो हॉट स्प्रिंग बनाए। एंड मैंने तुम्हें बोला ही था कि केक बनाने के लिए अपने पास एग, हनी एंड मिल्क की कमी है। तो हनी तो हनी भी देती है एंड एग तो चिकन देती है एंड ऑल्सो काउ मिल्क देती है। तो फिलहाल मैंने अपने फार्म में कुछ हनी बीज को रख दिया हनी कलेक्ट करने के लिए। बट जब मैंने क्वीन बी को हनी देने के लिए छोड़ा ना, मुझे पता चला कि क्वीन बी हनी कलेक्ट कर ही नहीं सकती है। एंड that's why ये one of the most useless पल है मेरे लिए। तो फिर क्या था, मैं इन तीनों बी क्वीन को अपने बेस से निकाल देता हूँ एंड ऑल्सो इस बेस में भी मैं खाने के बंदोबस्त कर देता हूँ। जिसके बाद मैं निकल पड़ा था कुछ नॉर्मल बीज को कैच करने। बट ये इतना ईजी नहीं है because ये लोग घूम घूम के ब्लास्ट हो जाते हैं, जो कि काफी ज्यादा ही खतरनाक बात है। एंड मैंने 20 मिनट तक काफी सारे नॉर्मल बीज को कैच करने की ट्राई की, बट ये मेरे आसपास घूम के ब्लास्ट हो जा रही थी। एंड ब्लास्ट होने के बाद मैंने कैच भी नहीं कर सकता। तो फिर मैंने अपनी निंजा टेक्निक अपनाई एंड मैं आसमान के ऊपर उड़ गया ताकि ये लोग ब्लास्ट होकर मर ना सके। एंड ऊपर से मैंने कैच करने लगा एंड लकीली इनमें से एक कैच भी हो गया। एंड फिर इसी टेक्निक का यूज करके मैंने दूसरे बी को भी कैच कर लिया एंड ऑल्सो फिर मैंने काफी और बीज को भी कैच किया। एंड अब मेरी हनी की प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। तो मैं निकल पड़ा काउस को ढूंढने एंड काफी देर तक ढूंढने के बाद मुझे कुछ काउस मिले जिनको थोड़े बहुत डैमेज पहुंचाने के बाद मैंने इसको कैच कर लिया। एंड ऑल्सो इसके पास में दूसरी भी काउ थी, तो मैंने इसको भी थोड़ा बहुत डैमेज करके इस काउ को भी मैंने इजीली तरीके से कैच कर लिया। जिसके बाद मेरे को एक बहुत बड़ी काउ की झुंड देखने को मिली एंड मैंने इस झुंड के ऊपर बहुत सारे पल्सर फेंकना शुरू कर दिया ताकि ये सारे कैच आ जाए। एंड बहुत देर के बाद मैंने इनमें से कुछ को कैच कर लिया था एंड फिर मैंने काफ़ी सारे पल्सर फेंके एंड इनमें से सबको ही कैच कर लिया। एंड फिर क्या था, मैंने वेस्ट में आके सारे बीस को एंड काउ को छोड़ दिया ताकि ये लोग मिल्क एंड हनी प्रोड्यूस कर सके। एंड फिर मैं रात में थोड़ा एफ के चला गया था, जिसके बाद मुझे लिटरली क्यूट सा सीन देखने को मिला। मतलब सारे एनिमल्स आके सो रहे हैं, जो कि कितना मस्त लग रहा है भाई। मेरे पल्स कितने ज़्यादा ही क्यूट है। भाई जब मैं नेक्स्ट सुबह उठ के मैं देखता हूँ कि ये लोग कुछ गैदरिंग करके ला चुके हैं। काउ तो भाई ऑलरेडी थोड़े मिल्क दे चुके हैं एंड हनी बीज भी हनी कलेक्ट कर चुके हैं, जो कि साइड में मेरे को मिल रहा है। एंड फिर क्या था, मुझे यहाँ से कुछ मिल्क एंड हनी मिल गई। एंड अब बस हमें अंडे की जरूरत है एंड अंडा तो मुर्गी ही देती है। तो फिर क्या था, मैंने काफ़ी सारे चिक्की पीस को जंगल से कैच किया। मतलब मेरे को जो भी दिख रहा था चिक्की पीस मैंने सबको कैच कर लिया। एंड फिर इन सारे चिक्की पीस को मैंने वेस्ट में छोड़ दिया था कि ये लोग अंडे दे सके। एंड देख रहे हो भाई, सारे चिक्की पीस तुरंत निकल के गैदरिंग फार्म की ओर, जहाँ पर ये लोग अंडे दे सके, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है। और अब काफी ज्यादा पल्स हो चुके हैं, तो मैंने सोचा और एक गैदरिंग फार्म बना ही देते। तो मैंने चिक्की पीस के लिए और एक गैदरिंग फार्म बना दिया, जिसमें हमारे मुर्गियां अंडे भी दे सकते हैं, हनी बीज हनी भी कलेक्ट करके रख सकती है, ऑल्सो गाय दूध भी दे सकती है, जो कि बहुत ज्यादा अच्छी बात है। वैसे गाइस आप लोगों ने बस चार मिनट के अंदर ही दो बेसेस को बनाना देख लिया।
बट लिटरली मुझे इन दोनों को बनाने में छः घंटे लगे। तो अगर आप लोग मेरी मेहनत को थोड़ा भी सपोर्ट करना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड मैं अपने सारे कमेंट्स को हाइड भी करता हूँ, तो कमेंट बॉक्स से कमेंट करना मत भूलना। बाय the way इन सब के बाद मैं अपने आयरन फार्म में आया, जहाँ पर ऑटोमेटिकली आयरन माइन हो रहा था। तो मैंने यहाँ से कुछ आयरन को लेके मैंने अपने मेन बेस में रख दिया इनको मेल्ट होने के लिए। एंड इनके मेल्ट हो जाने के बाद मुझे इनसे काफ़ी ज़्यादा एमोज बनाने थे, बट एमओ बनाने के लिए अपने पास गन पाउडर ही नहीं है। एंड गन पाउडर बनाने के लिए अपने पास चारकोल नहीं है। तो फिर क्या था, मैंने काफ़ी सारे वुड से चारकोल बनाई एंड फिर उन चारकोल से काफ़ी ज़्यादा गन पाउडर बना के उनसे बहुत सारे एमोस को क्राफ्ट कर लिया। एंड फिर हमें जो कुछ एग्स, हनी एंड मिल्क मिले थे उनसे हमने एक केक को बनाया एंड उस केक को मैंने फिर तुरंत ही रख दिया ब्रीडिंग फार्म के अंदर। एंड अब मुझे ब्रीड करने के लिए दो अच्छे खासे पल की जरूरत है। तो एक को तो मैं कैच करने निकल पड़ा था डेजर्ट बायोम में एंड लकली वो पल मुझे मिल भी गया, जो कि था ये टर्टल। तो फिर क्या था, मैंने तुरंत इसे कैच करने के लिए अपने बॉल को फेंका एंड लकली एक ही बॉल में कैप्चर हो गया। बट उसी बीच उसके पीछे मुझे और कुछ माइनिंग पल्स दिख गए एंड मेरे माइनिंग बेस में काफ़ी माइनिंग पल्स की कमी है। तो फिर क्या था, मैंने इनमें से भी काफ़ी सारे पल्स को कैप्चर कर लिया अपने पल्स पे थ्रो करके, ताकि मेरे बेस में जाके माइनिंग कर सके। एंड फिर मैं चला गया अपने ब्रीडिंग के लिए दूसरा पल को पकड़ने। कुछ देर उड़ने के बाद ही मुझे वो पल दिख गया जिसकी मुझे तलाश थी। तो मैंने इसे कुछ हेडशॉट दिए एंड फिर मैं इसे कैच करने की ट्राई कर रहा था कुछ स्पीयर से, बट पता नहीं कैप्चर हो ही नहीं रहा था। तो फिर क्या था, मुझे इस पर हायर लेवल के स्पीयर को यूज़ करना पड़ा, जिसके बाद ये इजीली तरीके से कैप्चर हो गया। तो मेरे लेजेंडरी का मदर हो गई टोटोइस एंड फादर होने वाला है अपने डायनासोर। एंड अब ये दोनों मिलके मुझे एक लेजेंडरी एक प्रोड्यूस करके देंगे। एंड तुम लोग गैस करो वो पल कौन सा होने वाला है। बाय the way अब मैं इन दोनों को ब्रीड में फेंक के जाने वाला हूँ एक बॉस को कैच करने। तो मैप पे मैंने इसे मार्क कर दिया एंड फिर मैं अपने राइडिंग पल के ऊपर बैठ के उड़ के निकल पड़ा उस पल को ढूँढने। लिटरली वो बहुत ही ज़्यादा ही दूर है, तो मुझे बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ा। एंड बहुत सफ़र करने के बीच मुझे यहाँ से एक जगह मिला, पता नहीं ये थोड़ा अजीब लग रहा था, बट इसके अंदर से मुझे एक टैबलेट मिली जो कि एक्चुअली यूजलेस है पूरे गेम में। बाय the way फिर कुछ और मैप पे ट्रैवल करने के बाद फाइनली तरीके से मैं उस बॉस के पास आ गया था, जो कि मैप में दिख भी रहा है। एंड एक्चुअली में ना ये बस बहुत कम है because ये झरने के नीचे रहता है, मतलब तुम इसे ओवरवर्ल्ड में ढूंढोगे कहीं पर नहीं मिलने वाला, झरने के अंदर है भाई। तो मैं झरने के अंदर निकल पड़ा उड़ उड़ के ताकि मैं उस बॉस को कैच कर सकूँ। बट तुम्हें पता है मेरा पल तो ज़्यादा बड़ा है, तो मुझे चल के जाना पड़ा फिर। एंड फिर मुझे ये दिख गया जो कि एक्चुअली में एक pokemon की तरह दिख रहा है। एक्चुअली भाई pokemon वालों की इन्हें एल लगा दी भाई, सब pokemon लगभग थोड़े इधर में आ गए। बट जो भी है मैंने अपने ग्रासी सिंडर्स को भेज दिया इससे फाइट करने, because ये वाटर टाइप कुछ ऐसा मुझे लग रहा था। एंड फिर क्या था, हमारी फाइट शुरू हो गई, जिसके अंदर मैंने इसके गोलियों में बरसा दी बहुत ज़्यादा ही। बट फिर इसने मुझ पर एक अटैक किया जो कि इतना कम डैमेज का था कि मेरा शील्ड भी नहीं तोड़ पाया। मैंने थोड़ा कम लेवल का था तो ईजिली हमने इसे लो कर दिया कुछ ही देर के अंदर। एंड अब बारी इसे कैच करने की, तो मेरे पास हाइपर स्पीयर है तो मैंने इसे फेंका एंड सिक्सटी परसेंट कैच रेट था, तो तुम सोच ही सकते हो ज़्यादा दिक्कत होने की जरूरत नहीं है। एक ही बार में लकीली ये लेजेंडरी पल कैप्चर हो गया।
एंड यह फ्यूचर में हमारा बहुत अच्छा दोस्त बनने वाला है। भाई फिर मैं यहाँ से बाहर निकल गया और एक बॉस को ढूँढने, मतलब वो भी झरने के नीचे रहती है। तो काफ़ी देर तक ढूँढने के बाद मुझे वो बॉस का झरना मिल गई एंड मैं उसके अंदर निकल पाया। तो ये अगर तुमने मेरी गेम प्ले सीरीज देख रखी है सेकंड चैनल पर, तुम्हें पता होगा ये बॉस कौन है। तो फिर क्या था, मैं इस बॉस के पास चला गया एंड ये थी बंचेरी एक्वा, जो कि लेवल थर्टी की थी, मतलब हमसे थोड़ी लेवल कम है बट स्टिल हम इसको इजीली निपटा सकते हैं। इसके लिए मेरा गन ही काफ़ी था एंड इसके अटैक भी काफ़ी ज़्यादा अजीब थी। एंड मैंने अपने पल को ना don't attack का कमांड देकर रखा था कि मैं इसे गन से डैमेज कर सकूँ। एंड फिर क्या था, हमारी बैटल काफ़ी देर चली, मैंने गन से इसको धो डाला एंड मेरे गन की डैमेज इसके लिए काफ़ी थी। भाई द वे फिर इसने कुछ अटैक की जो कि मेरे घोड़े के ऊपर साथ लग गई। एंड फिर मुझे लगा कि अब ज़रूरत आ चुका है बदला लेने का, तो मैंने यहाँ से अटैक का कमांड दे दिया। एंड फिर इस बंचेरी का बिल्कुल एल लगा दी भाई घोड़े ने एक ही अटैक के साथ। इसके बाद समय आ गया इसे कैच करने का, तो मैंने हाइपर स्फीयर फेंका एंड मुझे नहीं लगा था कि एक बॉल में कैच होगी, बट लकीली मेरा लग अच्छा था शायद से कि ये एक बॉल में कैप्चर हो गई, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसके लिए एक लाइक तो बनता ही है भाई। बाय the way फिर मैंने और एक ग्लिच को इन्वेंट किया जो कि यहाँ पर पता नहीं अपना ये पंछी हाथ में आ जाता है, इसके लिए बस ग्लाइडर पकड़ के जंप मारना है एंड ऐसा हो जाता है भाई। <laughs> बाय the way फिर मैं अपने वेस्ट में आता हूँ एंड मुझे देखना था कि एक प्रोड्यूस हुआ कि नहीं, बट फिर मुझे पता चलता है मेरे तो पर्स तो गायब ही हो चुके हैं यहाँ पर, मतलब ब्रीडिंग के लिए फेंक के रखे, इसमें पता नहीं कहाँ कहाँ भाई है। एक तो अभी आई, देखो ये फदर आ गया, लेकिन मदर का है इसका, अबे वो देखो टर्टल साइड में यहाँ पर है। देख तू दोबारा ऐसे बाहर निकला ना मैं तेरे को बहुत मारूँगा, ठीक है, जाके तुझसे से अंडे पैदा कर। नेक्स्ट मैंने जो माइनिंग पल्स कैच किए थे उनको मैंने अपने माइनिंग बेस में छोड़ दिया था कि माइनिंग स्पीड और ज़्यादा इनहेंस हो जाए। बट जो भी कहूँ ये जो बेस है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्लो आयरन प्रोड्यूस कर रही थी। I don't know why, कुछ ग्लिच ग्लिच हो गया शायद से यहाँ पर, न्यू गेम है तो बनता ही है इतना। बाय the way फिर इन सब के बाद मैं अपने राजमहल में आके सो जाता हूँ। <laughs> एंड फिर नेक्स्ट सुबह उठ के मैं अपने इस लेजेंडरी पल को देखता हूँ जो कि एक्चुअली देखने में अच्छा था। एंड मैं ऑलरेडी लेवल थर्टी थ्री का हो चुका हूँ एंड यहाँ पर एक फ्लाइंग माउंट अनलॉक हो रहा है जो कि काफ़ी तो फास्ट है। एंड अब मुझे अपना फ्लाइंग माउंट को स्विच करना है, बट उसका शैडल बनाने के लिए हमें रिफाइंड आयरन इंगट की जरूरत पड़ेगी। एंड मुझे पता नहीं कि रिफाइंड आयरन इंगट कैसे मिलता है। एंड फिर मैंने नीचे देखा कि इंप्रूव फर्नेस में हम रिफाइंड आयरन इंगट बना सकते हैं, बट उसके लिए हमें और एक लेवल की जरूरत पड़ेगी। बट फिलहाल उसमें काफ़ी देरी है। बट लकीली मैंने इन दोनों पल ने एक अंडा दे दिया था जो कि ह्यूज रॉक एक था, तो मैंने इसको तुरंत लिया एंड मैंने यहाँ पर अपने एक इंक्यूबेटर के अंदर इस एक को रख दिया था कि हैच हो जाए। एंड इसको पता नहीं कुछ कोल्ड वोल्ड लग रहा था, तो मैंने यहाँ से तीन कैंप फायर जला के दिया, तब भी इसको और कोल्ड लग रही, मतलब लावा करके डुबा दूं क्या इस एक को। बाय the way फिर मैंने देखा कि मेरे बेस के ज्यादातर पल के एल लग चुके हैं, मतलब सबको कुछ फ्रैक्चर वैक्चर आ रखा है। तो मैंने उनके लिए यहाँ से एक मेडिसिन टेबल बनाई जिसमें मैंने हाई लेवल की मेडिसिन बनाने रख दिया। एंड सेकेंड बेस में आके देखने लगा कि कुछ आयरन प्रोड्यूस हुए कि नहीं, बट यहाँ पर तो लिटरली बहुत ही कम आयरन माइन हुए थे, लिटरली बेस में कुछ तो ग्लिच है। बट जो भी हो फिर मैंने उन आयरन से कुछ एमोस को बनाए एंड मैं खुद निकल पड़ा फोर्टी लेवल वाले अल्फा पाल से बैटल करने। मैं अपने घोड़े पे राइड करके उसके डंजन के पास तो आ गया था, बट शायद से ये काफ़ी तो पावरफुल होने वाला है। तो फिर क्या था, हमने इसके अंदर एंट्री ली एंड फिर ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रहा था। मैं अपने फायर पाल को अपने साथ लाया तो ये ज़्यादा दिक्कत करने नहीं वाला है। बट फिर क्या था, हमारी इससे खतरनाक बैटल शुरू होती है एंड मेरा फायर पाल आते से धो देता है, बट मेरी डैमेज इस पर लिटरली बहुत कम पड़ रही थी जो कि काफ़ी ज़्यादा दिक्कत की बात है। एंड ऊपर से इसके पास कुछ ट्रैकिंग वाले अटैक्स भी है जो कि काफ़ी खतरनाक है। तो फिर क्या था, मैंने इसको थोड़ा बहुत डैमेज दी एंड ऑल्सो मैं हैंडगन से भी उस पर डैमेज करता रह रहा था, बट उसके अटैक्स भाई कुछ ज़्यादा ही खतरनाक थे। जिसके बाद मेरा पल उसे संभालता तो है, बट फिर हमारी बैटल उसे काफ़ी देर तक चलती है, जिसके अंदर हम उसे लो कर देते हैं। एंड लकली हायर लेवल था, बट मेरे स्मार्टनेस की वजह से मैं इसे लिटरली बच बच के इसको मार पा रहा था। एंड जितनी बार भी मेरे को मारने की कोशिश करता है मैं इसके अटैक रेंज से भाग जाता हूँ एंड फिर दूर जाके इसे कुछ और चेपता हूँ एंड फिर फिर से भाग जाता हूँ। मतलब यही मेरी निंजा टेक्निक थी एंड इसी के सहारे मैं इसे बैटल कर रहा था। तो फिर क्या था, कुछ और देर जाता है एंड हमारी इससे और लंबी बैटल चलती है, जहाँ पर मैं इसे लिटरली लो करता हूँ, बट ये मुझे मारने वाला था। लिटरली मेरी एचपी बहुत लो थी, बट then finally से मैं अपने पल्स फेंकता उसे कैच करने के लिए एंड ये लेजेंडरी पल्स तो एक बार में नहीं आया। एंड फिर मैंने सोचा इसे और लो करते हैं एंड फिर क्या था, हमने फिर और एक बार फेंका पल्स स्पीयर एंड इसमें आने का कोई चांसेस नहीं था, बट लकीली इसमें पता नहीं कैसे वो पल कैप्चर हो गया। I literally shocked, but जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। Finally we got another alpha pal. इसकी मेडिसिन प्रोडक्शन स्पीड टू थी, तो मैंने इसको अपने घर के मेडिसिन प्रोडक्शन में लगा दिया। एंड उसी बीच मुझे याद है कि हम अपने इस फ्लाइंग माउंट की शैडल तो नहीं क्राफ्ट कर सकते, बट अपना जो न्यू अल्फा पाल है, मतलब ये वाला, इसकी शैडल तो क्राफ्ट कर ही सकते हैं। तो इसके लिए बस अपने पास palladium fragment, cloth and iron ingot नहीं थे। पैलेडियम फ्रेगमेंट तो इजीली मुझे मेरे घर के पास मिल गए। एंड ऑल्सो अपने आयरन फार्म वाले बेस में मैंने काफी सारे क्लॉथ रखे थे जिनको मैंने उठा लिए। एंड then फिर मैं यहाँ से जा रहा था कि मेरे को देखने को मिला कि काफी सारे आयरन ऑलरेडी माइन है, बट इनको उठा के नहीं रख रहा। एंड ऑल्सो ये साइड में क्या कर रहा, मतलब ये वाला पल ग्लिच हो चुका है, दूर से माइन करने की ट्राई कर रहा। एंड शायद से इन्हीं ग्लिच की वजह से ये बेस थोड़ा स्लो आयरन प्रोड्यूस कर रहा। बाय the way then फिर मैं अपने मेन बेस में आके अपने न्यू अल्फा पल की शैडल को क्राफ्ट करने रख देता हूँ, जिसको क्राफ्ट करने में अपना ग्रासेस इंडस्ट मेरी मदद कर रहा था। बट इसका मुंह देखो, इसको कुछ इंजरी लगी है इसलिए इसका मुंह कितना ज़्यादा सैड है। बट चिंता मत करो बाबू, हम जल्दी तुम्हें ठीक करेंगे। शैडल को क्राफ्ट करने के बाद फाइन तरीके से मैं इस पर राइड कर सकता था। एंड लिटरली ये चीज़ कुछ ज़्यादा ही कमाल का, लेकिन कुछ चलती हुई बादल की तरह, मतलब बादल की तरह बिल्कुल स्मूथ स्पीड। एंड ऑल्सो ये डबल जंप भी कर सकता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा औसम चीज़ है। तो अभी तक काफ़ी दिन हो चुके थे मैंने अपने थर्ड बेस में विजिट नहीं की। एंड देखो यार हर तरफ एग, मिल्क, हनी, मतलब भाई क्या ही ज़्यादा है ये। तो मैं यहाँ से सब कुछ कलेक्ट करने लग गया एंड लिटरली हर तरफ एग, हनी एंड जो भी है मिल्क विल्क पड़े हुए हैं, मतलब इन्होंने बहुत अच्छी गैदरिंग करी एंड लिटरली फार्म बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। तो फिर मैंने इन सबको कलेक्ट किया एंड इन सबको कलेक्ट करने के बाद ना मुझे यहाँ पर 112 एग, 172 मिल्क एंड 166 हनी मिले, जो कि एक्चुअल में काफ़ी ज़्यादा है। तो फिर मैं अपने मेन बेस में आके इन सबकी मदद से चौदह यहाँ से केक बनाने रख दिया। एंड लिटरली ये केक बनने के बाद ना मैं बहुत से पल्स को ब्रीड करा के कुछ लेजेंडरी पल्स को निकाल सकता हूँ, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वैसे इन सब के बीच में रॉकी एक इंक्यूबेट हो चुका है। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ से इसे हैच कर दिया एंड इससे निकला Anubis, my favourite pal in this game. Literally इसको वर्क स्पीड फोर एक्स है, मतलब ये बहुत तेजी से क्राफ्टिंग कर सकता है। एंड देखो वेस्ट में छोड़ती है काम में निकल गया, लाइक कितना ज़्यादा ही मस्त पल है ये। एंड देखो ये कितने स्पीड से गन पाउडर बना रहा है भाई, दिख भी नहीं रहा इतनी स्पीड से बनता जा रहा है। लाइक अनुबिस तो फेवरेट है मेरा। एंड फिर मैंने और अनुबिस ने मिलकर बहुत ज़्यादा एमोस को भी क्राफ्ट किया। उसी बीच में लेवल अप हो चुका था, तो मैंने यहाँ से इंप्रूव फर्नेस को अनलॉक किया। एंड अब मैं इसने रिफाइन आयरन इंगट बना सकता हूँ, बट उसके लिए अपन लोग को कोल चाहिए होगा एंड आयरन और चाहिए होगा।
जो कि अपने पास फिलहाल नहीं है, बट अपने माइनिंग बेस में आयरन एंड कोल दोनों है, मतलब यहाँ पे कुछ आयरन भी मिलते हैं एंड कोल भी मिल जाते हैं। तो मैंने आयरन एंड कोल यहाँ से ले लिए एंड फिर मैं फाइनली इसे मेन बेस में आके यहाँ से रिफाइन इंगट को बना सकता था। तो मैंने यहाँ पे 54 रिफाइन इंगट को बनाने रख दिया, जिसको मेल्ट करने का काम मैंने दे दिया था अपने फायर पल को। बट एक्चुअली मेरा पर्सनल पल है एंड ये वेस्ट में रहकर काम नहीं कर सकता, तो that's why मुझे अब कुछ और फायर पल्स की जरूरत पड़ेगी जिनको मैं वेस्ट में रख सकूँ। तो मैं निकल पड़ा कुछ पावरफुल फायर टाइप पल्स को ढूंढने जो कि जल्दी से मेल्ट कर सके एंड मेरे वेस्ट में भी रह सके। एंड लकीली मेरे खुद के फायर टाइप पल का जुड़वा भाई मिल गया था, तो मैं उसको थोड़ा बहुत डैमेज दिया। एंड अब आई इसे कैच करने की, तो मैंने यहाँ पर इसके ऊपर बहुत सारे पल्स फेंकना शुरू किए, but I don't know why किस बात का नखरा था। मैंने बहुत सारे बार ट्राई किया बट ये एक बार में कैच हुआ ही नहीं। लाइक मैंने हाई लेवल की स्पीयर भी ट्राई की बट किसी में भी ये बंदा आया नहीं। लाइक इतना नखरे क्या है, लेजेंडरी को पकड़ने में भी इतना दिक्कत नहीं हुई थी। तो फिर मेरे को गुस्सा आ गया एंड मैंने बोला हट साले तेरे को पकड़ूंगा मैं। तब मैं और आगे निकल पड़ा था लावा बाम के अंदर एंड यहाँ पर मुझे कोई पावरफुल फायर टाइप पल दिख नहीं रहे थे, बट कुछ और देर चलने के बाद एंड आसमान में उड़ने के बाद मुझे एक बड़े पहाड़ को पार करना था, तो मैं उसके लिए ऊपर की साइड उड़ने लगा, बट उसी बीच मेरे को एक ड्रैगन एग मिल गया। एंड ये कोई नॉर्मल ड्रैगन एग नहीं था, ये था ह्यूज ड्रैगन एग। मुझे यहाँ पर उड़ते उड़ते मुझे एक लेजेंडरी दिख गया था, बट उसका लेवल 49 है, तो मैं चुपचाप यहाँ से निकल लिया। एंड फिर काफ़ी देर तक आसमान में उड़ने के बाद मेरे को यहाँ से एक खतरनाक पल दिख गया। ये एक्चुअली होम डोम जैसा है, मतलब पता नहीं चलने वाला होम डोम दो पैर में। एंड ये पर बैठा हुआ था, तो मैंने इसके ऊपर थोड़ा एक हिट दिया एंड मैं यहाँ पे कोई इफेक्ट लगा दूंगा जिसके खातिर तुम इसे देख सको। मेरी भी हमारी बैटल काफ़ी देर तक चलती है एंड ये बंदा लिटरली कुछ ज़्यादा ही खतरनाक मेरे को दिख रहा था। तो क्या था, हमने इसको थोड़ा बहुत लो करने की ट्राई किया अपने गन शॉट से, जिसमें कुछ ही देर के बाद ये लो हो गया। एंड आफ्टर इसे कैच करने की बारी थी तो मैंने यहाँ से अपना पल्स पेयर फेंका एंड लिटरली एक पल्स में तो आया ही नहीं, मुझे काफ़ी सारा पल्स पेयर लगा, but end of the time मैंने इसे जैसे तैसे अपने लास्ट पल्स पेयर के अंदर कैप्चर कर लिया। या finally I got this pearl. But जब मैं इसे कैच करके जा ही रहा था मुझे और एक पर्ल देखने को मिला जो कि एक्चुअली चमक था, पर्पल कलर का था। तो मैं थोड़ा करीब निकल गया, बट बाद में मुझे पता चला मेरे पास जो फायर हॉर्स है ना, ये उसका दूसरा वर्जन है एंड ये लिटरली लुकिंग में कुछ ज़्यादा औसम लग रहा था। तो मैंने इसको थोड़ा बहुत लो किया एंड अपना पल्स फेंका एंड लकीली एक ही पल्स के अंदर कैप्चर हो गया, जो कि बहुत ज़्यादा ही औसम बात है। वैसे फिर मुझे इसके साइड में और एक बड़ा ड्रैगन देखने को मिला जो कि पर्पल कलर का था, मतलब ये कुछ ज़्यादा खतरनाक है। तो फिर क्या था, मैंने इसको थोड़ा बहुत और डैमेज दी, नहीं ड्रैगन मुझे मारे इससे पहले मैंने अपने गन से इसे बहुत लो कर दिया था। एंड फिर क्या था, कुछ और डैमेज के बाद फाइनली से मैंने अपना पल्स फेंका एंड मुझे नहीं लगा था कि एक बार में आएगा, बट ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा बंदा था एंड ये समझ गया था कि अगर ये मेरे साथ रहता है तभी इसका कल्याण होने वाला है। तो ये भी एक ही थ्रो के अंदर कैप्चर हो जाता है। तो फिर मैं लावा के और अंदर जाता हूँ जहाँ पर मुझे एक पक्षी देखने को मिलती है। अब ये पक्षी पता नहीं सो रही थी, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा उजाला करने के लिए अपने फायर बॉल को छोड़ा एंड फिर इसको थोड़ा बहुत हिट दिया एंड देखो ये कैसा भाई खतरनाक दिख रही है। ठीक है, तो फिर थोड़ा बहुत डैमेज देने के बाद ये ऑटोमेटिकली लो हो गई। एंड साइड में देखो मेरा फायर पल भाई आयरन माइन कर रहा है, बट जो भी हो फिर मैंने कुछ देर के अंदर इसे लो कर दिया एंड काफ़ी लो करने के बाद मैंने अपना पल्स फेंका एंड ये भी काफ़ी अच्छी पल थी एंड इसे भी समझ आ गया था कि इसका मेरे साथ कल्याण हो सकता है, तो ये भी एक ही थ्रो के अंदर कैप्चर हो गई। <laughs> एंड देखो मेरा खुद का पल अभी तक आयरन तोड़ रहा है। बाय the way फिर कुछ देर और उड़ने के बाद मुझे यहाँ पर और एक पर्पल ड्रैगन देखने को मिलता है जिसके साथ मैं बैटल शुरू करता हूँ। एंड अब तो मैं इसको बिल्कुल क्लोजली देख सकता हूँ, मतलब देखो ये कैसे दिखता है। तो फिर क्या था, इसके अटैक मेरे पर पड़ती है एंड मैं ही लग जाती है।
बट कुछ और मैं गोली चलाता हूँ इसके ऊपर, जिसके बाद ये इजी तरीके से लो हो जाता है। एंड इसके अटैक से बचने के लिए मुझे यहाँ वहाँ भागने भी पड़ता है, वरना ये मुझे वन शॉट में लगा देगा because मैं शील्ड ऑलरेडी टूट चुकी थी। तो फिर देखो आसपास भाई क्या ही लावा लावा बिछा दी इसने। बट जो भी मैं इसे जैसे तैसे लो करता हूँ एंड इसको भी मैं बहुत इजी तरीके से एक ही पल्स पे थ्रो करके कर लेता हूँ कैप्चर। मुझे सच में लगता है फायर बम के पल्स मुझसे कुछ ज़्यादा ही प्यार करते हैं यार, मतलब एक ही थ्रो में सारे कैप्चर हो रहे हैं। <laughs> लग अच्छा है मेरा। वैसे इसके साइड में मुझे एनुबिस का एक मूर्ति देखने को मिला, मैंने उस मूर्ति को रश कर दिया एंड मुझे इस मूर्ति के पास ही कुछ स्किल फ्रूट के पेड़ देखने को मिले। तो यहाँ से तीन स्किल फ्रूट थे, मैंने सारे उठा लिए। एंड फिर सुबह होते होते मुझे वो पंछी दोबारा से देखने को मिली, तो मैंने इसे थोड़ा बहुत और डैमेज दिया एंड इसे भी वन थ्रो कैप्चर कर लिया। जिसके बाद आराम से पास के टेलीपोर्टर में निकल पड़ा एंड उस टेलीपोर्टर से अपने घर पे आ गया। तो देखो सबसे पहले हमने इस घोड़े को कैच किया जो कि देखने में अच्छा लग रहा है एंड इसके ब्लू फ्लेम लिटरली ऑसम है। एंड ऑल्सो अपने ये हेल ड्रैगन भी काफी अच्छा लग रहा है, मतलब मुझे तो पसंद आया। एंड अपना थर्ड है ये बर्ड एंड इसके पास तीन लेवल की किंडिंग स्पीड है जो कि अच्छी बात है। तो फिर क्या था, मैंने इन सबको अपने बेस में काम में लगा दिया एंड देखो हर तरफ फायर पल्स काम कर रहे हैं। <laughs> एंड अब इनके अंडर मेरे बेस के हर चीज मेल्ट एंड हर चीज कुक हो जाएगी। तो फाइन तरीके से अपने बेस में जो फायर पल की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है। तो अब तुम लोग भी देखो मेरा बेस ऊपर से कैसा लग रहा है, लाइक सब लोग काम कर रहे हैं एंड ऊपर ब्रीडिंग फार्म भी है, मेरा राजमहल जो कि छोटा सा बट उसे हम बड़ा करेंगे बाद में, बट जो भी है सब कुछ अच्छा ही दिख रहा। वैसे इंप्रूव फर्नेस बनाने के बाद मेरा बेस और एक बार अपग्रेड हो चुका था, तो मैंने इसे और एक बार अपग्रेड किया लेवल 16 में। एंड नेक्स्ट अपडेट के लिए अब लार्ज पर्ल बेड बनाने की जरूरत है, जिसको बनाने के लिए एक्चुअली हमें और दो लेवल की जरूरत है, तो उसमें काफी देरी होगी। बट फिलहाल हम अपने फ्लाइंग माउंट का शैडल क्राफ्ट कर सकते हैं। बट उसी बीच मैंने नोटिस किया कि अपनी सारी मेडिसिन बन चुकी है, तो मैंने इन सारी मेडिसिन को उठाए। एंड सबसे पहले तो भाई अपने ये रैबिट जो था ना उसको मैंने खुश किया इसको खिला के, मतलब बंदा काफ़ी उदास उदास था, तो अब ये फाइन तरीके से मुस्कुरा रहा है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। देखो भाई इसकी cute smile. And second medicine मैंने इस बैट को खिलाई because ये स्टार्टिंग से हमारे बेस में काम कर रहा है, बट इसको छोटे मोटे चोट लग गए थे, तो मैंने अभी इसे ठीक कर दिया फाइन तरीके से। एंड फिर मैंने अपने इस बीटल को भी मेडिसिन खिलाई, बट जो भी है भाई ये बंदा बैठा बहुत मस्त तरीके से, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो फाइन तरीके से हमारे बेस के सारे पल बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। बट अभी हम लोग अपना फ्लाइंग माउंट का शैडल बना सकते हैं, पर उसके लिए अपने पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स नहीं है फिलहाल। तो अब सब कुछ ठीक करके मैं निकल पड़ा था इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स को कलेक्ट करने, जिसके लिए मुझे इस राजू जैसे पल को कूटना पड़ा। एंड ऑल्सो कुछ और छोटे मोटे इलेक्ट्रिक पल्स मुझे आसपास मिल गए थे, जिन सबको मार के मुझे इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स को कलेक्ट करना पड़ा। एंड उसी बीच अपना ह्यूज ड्रैगन एक इंक्यूबेट हो चुका था, तो मैंने इसको यहाँ से हैच की एंड इससे निकला था एक फायर ब्रेथिंग ड्रैगन जो कि एक्चुअली नाइन्थ लेवल का है। तुम देखो भाई इसे, मतलब क्या पावरफुल है। एंड इसकी जो आग फेंकने की स्पीड है वो फोर एक्स है, जो कि इसे बहुत औसम बनाता है। तो फिर क्या था, मैंने इसे तुरंत एक केक बनाने के लिए रख दिया कि जल्दी जल्दी ये केक बना दे। एंड फिर इसके केक बनाने के बाद अब मुझे अपने कुछ पल्स की ब्रीडिंग करवानी है। तो फीमेल के लिए तो मैंने अपने इस घोड़े को चुना था जो कि एक बॉस है, तो फिर क्या था इसे कंधे पे उठाया एंड रख दिया ब्रीडिंग फार्म में। एंड मेल के लिए मैंने अपने इस गेयरो जैसे फायर ब्रीथिंग ड्रैगन को रख दिया ताकि ये दोनों मिलकर एक खतरनाक लेजेंडरी पल को बॉन्ड कर सके। एंड इनको खाने को दे दिया इसी के बनाए हुए केक, जिसके बाद अभी ये दोनों मिलकर एक लेजेंडरी पल को बॉन्ड करने के लिए रेडी है। बाय the way मैं अपना मेन गोल नहीं बोला जो कि था फ्लाइंग पल का शैडल बनाना। तो एनिमल्स की मदद से मैंने बहुत ईजी तरीके से इसके शैडल को क्राफ्ट कर लिया। इसके बाद फाइन तरीके से मैं अपने इस फ्लाइंग माउंट पर राइड कर सकता हूँ, जो कि एक्चुअली में देखने में स्लो लग रहा है बट ये बहुत ही ज़्यादा ही फास्ट है। I actually love this pal and इसकी स्पीड बहुत औसम है। सो then मैं इसके साथ निकल गया था उस गार्डियन से दोबारा बैटल करने जिसने हमें शुरुआत में कूटा था। एंड इस बार मैं अपने फायर पल को साथ लेके आया हूँ बट पता नहीं मैं जोश जोश में इस बार आ गया because मैंने गलती ऐसे कर दी कि मेरे पास ना इसको मारने के लिए एमओ ही नहीं है। देखो शॉर्ट गन की चलो थोड़ी एमओ है, हैंड गन की तो अपने पास है ही नहीं। तो शॉर्ट गन से फिर मुझे इससे फाइट लेना पड़ा एंड मुझे इसको बार बार क्लोज आना पड़ रहा था, जिसके खातिर मेरे को भी डैमेज पड़ रही थी। एंड मैं अपने सारे हाई लेवल पल को बेस में ही छोड़ के आया हूँ। तो फिर क्या था, कुछ ही देर के बाद ही आप लोग एल लग जाती है एंड ये मुझे रोक देता है एंड इसकी सीड बॉम्ब के अंदर मैं मर जाता हूँ। मतलब भाई मैं जो जैसे बेकार से इससे लड़ने आ गया। बट स्टिल जब मैं बेस वापस आया मैंने देखा कि एक एक प्रोड्यूस हो चुका है, मतलब दोनों खतरनाक पल ने मिलकर एक एक दे दिया है। तो मैंने इसको उठाया बट पता नहीं है, बस एक लार्ज एक था, मतलब ह्यूज व्यूज नहीं है। एंड इससे एक अल्फा पल का बच्चा निकला जो कि इतना ज़्यादा खास नहीं मिली है। घोड़े मुझे लगा था तो खतरनाक है भाई, तूने तो अल लगा दिया अपने, निकल यहाँ से। तो अब मैंने इस घोड़े को निकाल दिया ब्रीडिंग फार्म से बाहर एंड इस पंछी को ब्रीडिंग फार्म के अंदर रख दिया ताकि fire breathing dragon and fire पंछी मिलकर एक खतरनाक फायर पल को जन्म दे। By the way last fight में अपने आर्मर डैमेज हो गई थी तो फिर मैंने इसे रिपेयर किया एंड अपने माइनिंग वे से बहुत से आयरन्स को लेके अपने मेन बेस में जाके उनको मेल्ट करवाई एंड फिर उनसे मैंने 300 के ऊपर एमओस को क्राफ्ट करवाई एंड उसे बीच इन दोनों ने एक, एक प्रोड्यूस कर दिया था एंड ये एक था बस एक लार्ज एग, मतलब ह्यूज नहीं है। लेकिन मुझे लगा था कि एक बहुत अच्छे पल को देगा बट जो भी हो फिलहाल मैंने इसे निकाल दिया। एंड अब मैं एक खतरनाक पल को कैच करने जा रहा हूँ। तो फिर क्या था, मैं निकल पड़ा और एक डंजन के अंदर जिसके अंदर से जो बॉस निकलेगा ना उससे ब्रीडिंग करा के हम एक अच्छा पल निकाल सकते हैं। एंड ये बॉस है अपना बुशी, जिसको लास्ट वीडियो के अंदर हम कैच नहीं कर पाए, मतलब इसको मार दिया था हमने, ठीक है। पता नहीं मेरा हॉर्स ने बहुत खतरनाक डैमेज दिया था, इसको सुलटा दिया था। तो इस बार मैं अपने पल को भेजा ही नहीं, बस गन शूट करके ना इसको बंदा लो कर दिया। तो बहुत इसी तरीके से कुछ ही देर के फाइट के बाद मैंने इसे लो कर दिया, जिसके बाद मैंने अपना पल्स स्पीयर फेंका एंड अपने ब्रीडिंग वाले फर्स्ट पल को कैप्चर कर लिया, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। तो बुशी तो अपना फर्स्ट पल हो गया ब्रीडिंग का एंड जो अपना सेकंड पल होगा वो है पैनकिंग। तो फिर क्या था, मैंने इन दोनों को रख दिया ताकि लोग एक अच्छे एक प्रोड्यूस कर सके। पर ये फिर मैंने कल किया उस गार्डन से बदला लेने एंड इस बार मैं अपने काफ़ी सारे एमोस अपने साथ लाया था, मतलब एमओ की कमी की वजह से तो इस बार मैं मरने वाला ही नहीं हूँ। एंड ऑल्सो इस बार मैं इसके अटैक भी अच्छे तरीके से डॉच करता हूँ एंड जब भी मेरे पल के ऊपर हट करने की ट्राई करते हैं मैं उसे भी वापस बुला लेता हूँ, मतलब ये मेरे पल को भी छू नहीं पा रहा है, मेरे को भी छू नहीं पा रहा है इस बार। एंड then मैं इसको और भी ज़्यादा डैमेज करता हूँ, इसके सारे अटैक को डॉच भी करता हूँ एंड जिसके बाद मेरा पल भी इसे बहुत लो करता है। एंड अब एक गार्डन मेरे सामने बच्चा था तो काफ़ी देर तक हमारी इसके साथ बैटल होती है एंड ये मेरे को मारने की बहुत ट्राई करता है बट मैं इसे इसी तरीके से लो कर देता हूँ एंड इसके अटैक को भी डॉच करता हूँ, जिसके बाद हमने इसे काफ़ी लो कर दिया था। बट इसे कैच करने के लिए मुझे इसे थोड़ा और लो करना पड़ेगा, तो मैंने इसे थोड़ा और लो किया and then finally I am ready to catch him. तो मैंने अपना हाइपर पल्स स्पीयर इसके ऊपर थ्रो कर दिया एंड ऑफकोर्सली एक पल्स स्पीयर के अंदर तो आया ही नहीं एंड अब मेरे पास सिर्फ एक ही पल्स स्पीयर बाकी है, मतलब अगर इसमें नहीं आया ना तो इसके बाद खत्म भाई अपना खेल। तो फिर क्या था, मैं थोड़ा वेट करने लगा बट लकीली ये कैप्चर हो गया। I am still lucky right now. <laughs> भाई मैं बहुत खुश हूँ। भाई फिर मैं अपने बेस आकर अपने फायर ब्रीथिंग ड्रैगन से एक हज़ार चारकोल को बनाया एंड ऑल्सो अपने आयरन फार्म ग्लिच की वजह से मुझे ज़्यादा आयरन नहीं दे रही थी, तो मुझे एक्चुअली खुद ही आयरन माइनिंग करने जाना पड़ा अपने पुराने टेक्निक से। एंड ये टेक्निक में बताया बिल्कुल सब कुछ तबाह कर देता है मेमोरेस्ट एंड बहुत सारा आयरन माइन हो जाता है। एंड कुछ ही टाइम के अंदर मैंने आठ सौ आयरन माइन कर लिए थे बट दिक्कत है इनको घर ले जाना, लाइक बहुत ही ज़्यादा स्लो प्रोसेस होता है। बट जैसे तैसे फिर मैं इनको घर ले आता हूँ एंड फिर यहाँ से बहुत सारे इंगट को मैं मेल्ट होने रख देता हूँ। एंड उसी बीच में बहुत से गन को क्राफ्ट करने की ट्राई करता हूँ, बट अपने पास इतना ज़्यादा स्टफर नहीं था, तो कुछ ही गन क्राफ्ट हो पाए। बट उनकी मदद से फिर मैंने बहुत से एमोस को क्राफ्ट कर लिया। एंड अभी तक बुशी एंड पैनकिंग मिल के भाई तीन अंडे दे चुके हैं यहाँ पर। देखो यार तीन रॉक एग जो कि ह्यूज है। मुझे इनको हैच करवाने के लिए और एक इंक्यूबेटर की जरूरत है, बट एक इंक्यूबेटर बनाने के लिए अपने पास पैल्डियम फ्रेगमेंट की कमी है। एंड बार बार जाके पैल्डियम फ्रेगमेंट को कलेक्ट करना ना बहुत ज़्यादा बोरिंग काम है। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ से एक क्रशर को यहाँ से सेट कर दिया, जिसको बनाने के बाद ही मैं यहाँ से पाँच स्टोन के बदले एक पैल्डियम फ्रेगमेंट को बना सकता हूँ। बट ऑफकोर्स इसका टरबाइन को घूमने के लिए वाटर की जरूरत पड़ती है। बाय the way हमने अपने सारे स्टोन को पैल्डियम फ्रेगमेंट बनाने में यूज कर दिया है, तो फिर हमें काफी सारे और स्टोन माइन करने पड़े। एंड ऑल्सो अपने बेस में बेकार की गैदरिंग फार्म पड़ी थी जिसको मैंने तोड़ दिया, जिसके बाद फाइनली किसी मैंने यहाँ पर बहुत सारे एक इंक्यूबेटर को लगा दिया, जिनके अंदर मैंने एक एक करके अपने सारे रॉकी एग को रख दिया। मतलब तीन रॉकी एग अपने पास थे, मैंने तीनों को यहाँ पर रख दिया। बट उसी बीच ही बुशी एंड पैनकिंग ने और दो एग दे दिए। भाई कित, कितने एक दोगे तुम दोनों? तो मैंने ऐसे और दो एक इंक्यूबेटर को क्राफ्ट किया एंड इन दोनों एक को भी इसके अंदर रख दिया ताकि ये लोग भी हैच हो सके। वैसे इन सब के बीच अपने बेस में पता नहीं कुछ लोगों ने हमला कर दिया था एंड इन लोगों का दल मुझे पहले नॉर्मल लगा, बट जब ये लोग अंदर आए ना, इनमें से कुछ तो बिल्कुल नॉर्मल थे, बिल-, बिल्कुल नॉर्मल तुम्हें देखने को मिल रहा है। बट फिर मैं इस पर शूट करता रहा एंड उसके बाद मैंने इन दोनों से एक दो को मारा एंड फिर मैं पीछे वाले की ओर देखने लगा कि उन लोग आ रहे हैं। बट यहाँ पर देखो एक बंदा है जिसके सर पे हिरन जैसे मतलब सींग है एंड ये काफ़ी ज़्यादा रेयर मेरे को दिख रहा था, तो मैंने सोचा मैं इसे कैच कर लूँगा एंड मैं बिल्कुल रेडी था इसके ऊपर पल्स पे थ्रो करने को। एंड मैंने लकीली एक पल्स पे थ्रो किया and I don't know how ये फुल एच पे था, बट ये बंदा कैप्चर हो गया। मतलब मुझे ये चाहिए थे, काफ़ी ज़्यादा रेयर है। एंड फिर क्या था, रेट को बहुत इसी तरीके से मेरे सारे पल ने क्लियर कर दिया। बट जो भी हो, हमें फाइनली किसी खतरनाक रेयर पल मिल चुका है। मेरी इन सब के बाद फिर मैंने और दोनों इंक्यूबेटर को लगाया because Bush and पैनकिंग ने और एक अंडा दे दिया था। भाई रुक जा भाई, और कितना अंडा दोगे तुम लोग? निकलो भाई, दोनों निकलो, और जरूरत नहीं मुझे। फाइनली तरीके से हमारे पास यहाँ पर तीन ह्यूज रॉकी एग है एंड एक ड्रैगन एग है एंड ऑल्सो तीन ह्यूज रॉकी एग यहाँ पर है, मतलब छह ह्यूज रॉकी एग। सोचो कितने पावरफुल पल्स निकलेंगे इनसे। एंड अब जब तो ये एक इंक्यूबेट हो रहे हैं तब तक मैं एएफके करने वाला हूँ।
One eternity later.
Okay okay, मैं दो घंटे तक मूवी देखता रहा एंड let's see क्या यहाँ पर हो चुकी। ओके, सारे एक इंक्यूबेट हो चुके हैं। Let's check out. पहले ड्रैगन एग से क्या निकलता है। ड्रैगन एग से ओके, ये वाला ड्रैगन अच्छा है, चलो अच्छा है, ठीक है। एंड अब बारी है ह्यूज रॉकी एग की। Let's check out उनसे क्या निकलता है। तो पहले वाले रॉकी एग से तो निकला था एनुबिस एंड फिर बाकी सारे से भी एनुबिस से निकला, because मुझे ये वाले पल्प की बहुत ज़्यादा जरूरत है अपने बेस में, तो मैंने यहाँ से बहुत ज़्यादा एनुबिस निकाल दिया। एंड फाइनली से अपने पास अभी सेवन एनुबिस हैं। इनके हाई वर्क स्पीड की वजह से मैंने इन सारे को अपने बेस में तुरंत ही छोड़ दिया था कि मेरे बेस के काम तुरंत ही फास्ट फटाफट हो सके। एंड देखो भाई हर तरफ एनुबिस है, मतलब ये लोग हर तरफ काम कर रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा मेरे बेस को नाइस बनाता है। भाई फिर मैं और एक बार लेवल अप हो चुका था एंड अब खुली थी अल्ट्रा स्पीयर एंड इसे क्राफ्ट करने के लिए हमें असेंबली लाइन टू की जरूरत पड़ती है। एंड असेंबली लाइन टू को बनाने के लिए पता नहीं कुछ सर्किट ब्रेकर की जरूरत पड़ती है, जो कि फिलहाल हम नहीं बना सकते। तो बस मैंने कार्बन फाइबर को अनलॉक किया एंड फिर क्या था, मैंने काफ़ी सारे यहाँ से कार्बन फाइबर को बनाने रख दिया जो कि कोल से बनता है। एंड फ्यूचर में हम लोग जो भी चीज़ बनाएंगे ना, like bullets, guns and everything, उस सब में ना कार्बन फाइबर का यूज़ होने वाला है। एंड इसी खातिर मैंने कोल को बहुत ज़्यादा हायर लेवल मटेरियल बोला था। बाय the way then फिर मैं आके बहुत सारी हाइपर स्पीयर को क्राफ्ट करता हूँ Like 56 हाइपर स्पीयर जिनको मैंने तीन एनिमल्स मिलकर क्राफ्ट करे थे। देखो भाई इनकी वर्क स्पीड कितनी ज़्यादा ही हाई है, पलक झपकते बन रहे एक पल्स स्पीयर। एंड जब मैंने इनके साथ हाथ मिलाया ना अपना, तो फिर देखो क्या ही स्पीडली बन रहे पल्स स्पीयर, लाइक देखते ही देखते सारे पल्स स्पीयर बन गए भाई मेरे। एंड फिर मैं अपने आयरन फार्म में आता हूँ, यहाँ पर मेरे को देखने को मिलता है भाई लिटरली यहाँ पर कुछ ग्लिच विच हो रहा है। तो मैंने अब डिसाइड किया कि मैं इस आयरन फार्म को छोड़ के एक न्यू आयरन फार्म बनाऊंगा। तो मैं एक न्यू जगह ढूंढने निकल पड़ा ताकि मैं इस आयरन फार्म को रिप्लेस कर सकूँ। एंड काफी देर तक ढूंढने के बाद फाइनली मुझे ऐसे एक जगह मिल गई जहाँ पर बहुत से आयरन थे एंड ओपन एरिया भी है। एंड लिटरली यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही आयरन है अगले वाले से। तो मैंने यहाँ पर पल बॉक्स प्लेस करने की ट्राई की, बट ऑफकोर्स हम लोग तीन ही बेस बना सकते हैं अभी तक, मतलब हम इस पूरे गेम में मैक्सिमम तीन बेस को ही बना सकते हैं। तो मैंने अपने ओल्ड आयरन फार्म वाले बेस को तोड़ दिया एंड फिर मैंने यहाँ पर न्यू बेस सेटअप कर दिया। एंड फिर मैंने अपने इस बेस में भी वही सारे माइनिंग पल्स को छोड़ दिया एंड ऑल्सो इनके लिए काफ़ी सारे बेड दी एंड ऑल्सो खाने के भी इंतजाम कर दी। एंड अब ये वाली बेस सेटअप हो चुकी है। एंड फिर मैंने यहाँ से दो घंटे और एफ के किया एंड लिटरली सिर्फ दो घंटे के अंदर चार सौ आयरन माइन कर दिए ने भाई, कुछ ज़्यादा ही औसम बात है। तो फिर मैंने उन सारे आयरन्स को अपने मेन बेस में लाके मेल्ट में रख दिया। एंड उसके बाद मैं कुछ देर के सफ़र के लिए बाहर निकला था घूमने, बट उसी बीच मेरे को यहाँ से और एक ड्रैगन देखने को मिल गया, water dragon. And I don't know why but पूरे मैप में I guess दो वाटर ड्रैगन है, because पहले तो मुझे एक दूर देखने को मिला था एंड अब मैं जहाँ पर वहाँ पर और एक ड्रैगन है। ओके that's good. ये लेवल 45 का है, बट मैंने इसे बैटल शुरू कर दी क्योंकि मुझे लगा मैं इसे हरा पाऊंगा। एंड देखते हैं ऐसा हो पाता है नहीं हो पाता, या मैं बकलोल की तरह यहाँ पर आ गया। मुझे कुछ देर डैमेज करने के बाद ये मेरे पे खतरनाक अटैक्स करता है जिनको मैं डॉज तो करता हूँ, बट फिर जो भी हो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बंदा है। एंड फिर मैं इसको बहुत ज़्यादा डैमेज देता रहता हूँ अपने हैंड गन से, but I don't know why मैं जितना भी इसको मार रहा हूँ ना इस पर डैमेज पहुँच ही नहीं रहा एंड उल्टे मेरी लंका लगा रहा है, मतलब मुझे फिर नीचे भी आना पड़ा। एंड फिर मुझे इसके अटैक से बचते बचते नीचे आना पड़ता है। एंड यहाँ पर ये मेरे पल को कूट रहा था एनिमल्स को, एंड मैं दूर से इसके ऊपर डैमेज दे रहा हूँ लेकिन मेरा डैमेज लग ही नहीं रहा भाई। मैं लिटरली दस मिनट से बैटल कर रहा हूँ एंड देख रहा हूँ मैं इसके बस चार में से एक प्रतिशत एचपी को भी खत्म नहीं कर पाया हूँ। बट जो भी हो काफ़ी देर की बैटल के बाद ये बंदा थोड़ा बहुत तो लो हो चुका था एंड मेरे हैंड गन की थोड़ी बहुत एमोस इस पर चल रही थी। बट जो भी हो काफ़ी डैमेज करने के बाद ये फिर मेरे को देखता है एंड उसके बाद मेरे पे इलेक्ट्रिक अटैक करता है जिनको मैं डॉच करता हूँ। एंड फिर मैं इसके ऊपर और ज़्यादा एमोस बरसाना शुरू करता हूँ एंड मुझे लगा ही था मैं जीत जाऊँगा इसे, बट फिर ये अचानक से मेरे पर एक अटैक करता है जिसको मैं डॉच करता हूँ एंड फिर मैं इसके ऊपर और डैमेज पहुंचाता हूँ। बट जो भी हो मेरा आर्मर अभी पूरा डैमेज हो चुका था एंड वेपन भी डैमेज हो चुका था, मतलब भाई बंदूक भी डैमेज हो चुकी, आर्मर भी डैमेज। तो मैंने सोचा यहाँ से जल्दी से आर्मर को रिपेयर करते हैं, रिपेयर वेपन्स बना के। बट पता नहीं उसी बीच इसने मेरे को हिट किया एंड मेरी पूरी शील्ड तोड़ दी। एंड then फिर इसने मेरे पर वाटर अटैक मारा जिसको मैंने डॉच किया, but I don't know how मैं मर गया यहाँ पर। तो उस गधे से मरने के बाद मैं अपने बेस वापस आ गया एंड अब मैंने डिसाइड किया कि मैं अपने राजमहल को थोड़ा बड़ा करने वाला, मतलब अपने हाँ इस झोपड़पट्टी को। तो मैंने झोपड़पट्टी को तोड़ दिया एंड एक नया बेस बनाने लग गया जहाँ का मैंने बॉटम साइड थोड़ा वुड का रखा because would अच्छा दिख रहा था। तो फिर क्या था, काफ़ी ज़्यादा वुड मुझे लगाने पड़े यहाँ पर, जिसके बाद मैंने स्टोन की काफ़ी सारी वॉल लगा दी एंड हर तरफ स्टोन की वॉल लगाने के बाद भाई देखिए लुकिंग में थोड़ा अच्छा दिख रहा था।
बट मुझे स्टोन के वॉल का दो लेयर लगाना था तो क्या था, मैं दो लेयर यहाँ से लगा दिया स्टोन के वॉल का। एंड फाइनली किसी तरह बड़ा एंड मस्त लग रहा है। भाई फिर रात हो चुकी थी तो मैंने ऐसे एक सॉफ्टवेयर बनाया एंड मैं यहाँ से आराम से सो गया। नेक्स्ट बार तो मैंने स्वर्ग तक जाने की एक सीढ़ी बनाई, जिसकी मदद से मैं बहुत इजी तरीके से ऊपर जा सकता हूँ। एंड फिर मैंने ऊपर की रूफ भी प्लेस कर दी, जिससे कि अपनी छत बन गई। एंड कुछ देर तक और रूफ प्लेस करने के बाद फाइनली से अपनी छत कंप्लीट हो गई। एंड अब एक घर लिटरली ऑसम लग रहा है अंदर से। मतलब देख रहे हो एक साइड में सीढ़ी वीढ़ी। बस दरवाजे की कमी है तो फिर क्या था, मैंने यहाँ से दो बड़े दरवाजे लगा दिए, जिसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड ये थोड़ा बड़ा भी है जो कि इसे काफ़ी कंफर्टेबल भी बनाता है। एंड फिर मैं घर के अंदर गया मुझे कुछ कमी वमी लगी तो मैंने हर तरफ़ कुछ खिड़की प्लेस कर दी। एंड फाइनली से ये वाला घर बिल्कुल अच्छा लग रहा है मुझे मतलब देख रहे हो कितना मस्त है। तो आगे मैंने राइट साइड भी एक सीढ़ी बना दी ऊपर चढ़ने के लिए। एंड उसी के साथ मैंने काफ़ी सारे फर्नीचर्स को भी अनलॉक किया था कि मैं घर को सजा सकूँ। एंड फिर मैंने अपने घर पे कुछ लाइट लगाई, कुछ कारपेटें बिछाई ताकि घर बिल्कुल सुंदर लगे। एंड एक्चुअली कारपेट बिछाने के बाद ये घर थोड़ा अच्छा लग भी रहा था। जिसके बाद मैंने बिस्तर के पास कुछ टेबल लगाए, कुछ आईने लगाए। एंड ऑल्सो एक सोफा के साथ दो चेयर्स एंड कुछ टेबल्स भी लगाए जो कि लुकिंग में काफ़ी अच्छे लग रहे थे। एंड अपने बेड को भी इंप्रूव किया एंड ऑल्सो मैंने अपने घर के बाहर पता नहीं ये वाली चीज़ क्यों लगाई। बट then मैंने अपने बेस में इलेक्ट्रिक लैम्प्स लगाए ताकि मेरा बेस रात में भी बिल्कुल उजाला हो सके। एंड अब फाइनली इसे मेरा बेस लुकिंग में बहुत ज़्यादा ऑसम लग रहा है। नाइट टाइम में तो ये भाई हीरे की तरह चमक रहा है। एंड देख सकते हो मेरा घर भी कितना अच्छा लग रहा है बेस भी कितना अच्छा है। बट जो भी हो, बाद में मैं इसे और भी ज़्यादा इंप्रूव करने वाला हूँ। एंड मैं बिल्कुल यहाँ पर एक शहर जैसा बनाने वाला हूँ जो कि बहुत ज़्यादा लुकिंग में ऑसम होने वाला है। बट फ़िलहाल के लिए मेरा घर जैसा भी है, बहुत ज़्यादा ऑसम दिख रहा है। तुम रेटिंग दे सकते हो मेरे घर को। मेरा घर तुम्हें कैसा लगा? मुझे तो भाई बिल्कुल टेन में से टेन। भाई इन सब के बाद मैंने कुछ और पल्स को कैच किया अपने माइनिंग बेस के लिए एंड उनको अपने माइनिंग बेस में छोड़ दिया। जिसके बाद मैंने सोचा मैं और एक टावर बस को कैच कर लूँ जो कि लिलियन लिलियन थे। तो फिर क्या था, मैंने अपने प्यारे गाँव वालों को शूट किया एंड मैं निकल पड़ा लिलियन लिलियन के टावर में, जहाँ पर इस लड़की से मेरी बैटल वापस से शुरू हो गई। एंड इसकी घमंडी शक्ल देखने के बाद अब बस मुझे इंतजार करना है कि ये लोग कब इसको बुलेट से हिट करते हैं। अगले वीडियो में भी मैंने इसे कैच करने की ट्राई की, बट मैंने एक्चुअली वहाँ पर कुछ गलती कर दी थी। मुझे फिलहाल बस इंतजार करना है कि कब ये लोग इस पर गोली मारे एंड साइड जाके खड़ी हो जाए, जो कि अभी हो चुकी है। एंड अब मुझे पीछे से इसके ऊपर पल्स फेंकना है। लाइक मैं पहले सामने से फेंक रहा था, बट मुझे इसके पीछे से जाकर पल्स फेंकना है। एंड ऐसे ही मैंने फेंका एंड जैसे जैसे कैप्चर हो गई। दैट्स ऑसम भाई। टावर बस की सबसे अच्छी बात है कि अपने pokemon के साथ साथ मास्टर भी फ्री में मिल जाता है। मतलब इसके पल के साथ एक घमंडी लड़की भी हमें फ्री में मिल चुकी है। तो इतना सब कुछ काम करने के बाद फाइनली एक सुहानी रात हो चुकी थी, तो आराम से मैं अपने बिस्तर में आके सो गया। एंड वैसे तुम लोगों ने नोटिस की थी जब मैंने लिलियन लिलियन को कैच किया था तब मुझे बहुत ज़्यादा एक्सपी मिली थी। एंड अब मैं इसका इस्तेमाल करने वाला हूँ लेवल अप के लिए। तो अब मुझे फास्ट लेवल अप मेथड मिल चुका था, तो मैं इस मेथड से अब फाइनली से लिलियन लिलियन को बहुत बार कैच करने वाला हूँ। तो फिर क्या था, मैंने इसे कैच किया जितनी बार मुझसे हो सके। एंड इसको बहुत बार कैच करने के बाद मुझे बहुत सारी एक्सपी मिली, जिसके बाद मेरे पास तुम देख सकते हो आठ लिलियन लिलियन हो चुके हैं। एंड ऑल्सो मैं लेवल थर्टी एट पे भी आ चुका हूँ। एंड यहाँ पर रिफाइंड मेटल आर्मर अनलॉक हुई है, जिसकी डिफेंस बहुत हाई है। एंड मुझे इसे क्राफ्ट करना है, इसलिए मैं अपने बेस में आके रिफाइंड आयरन इंगट को मेल्ट रख देता हूँ। बट अपने पास कोल की कमी पड़ रही थी रिफाइंड आयरन इंगट को क्राफ्ट करने के लिए। एंड बैड लकली मेरा न्यू जो आयरन फार्म है यहाँ पर कोल है ही नहीं, तो मुझे अपने ओल्ड वाले आयरन फार्म में वापस जाना पड़ा, जहाँ पर अभी सुनसान पड़ा है। बट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कोल है, तो मैंने वहाँ से पल बॉक्स को तोड़ के वापस यहाँ पर शिफ्ट किया।
एंड अपने सारे पल को वापस से छोड़ दिया था कि ये लोग यहाँ से कोल को कलेक्ट कर सके। जिसके बाद मेरे पास थोड़ी बहुत कोल एंड आयरन और थे, तो मैंने उन सबको रिफाइंड आयरन इंगट में कन्वर्ट कर लिया। एंड अब फाइनली से मैं रिफाइंड मेटल आर्मर को क्राफ्ट कर सकता हूँ। तो फिर क्या था, तुरंत फिर मैंने उसे क्राफ्ट कर दिया। And thanks for my three Anubis, ये बहुत फास्टली क्राफ्ट भी हो गया। एंड फिर उसी के साथ मैंने एक रिफाइंड आयरन इंगट की हेलमेट भी बनाई थी कि मेरी डिफेंस और अप हो सके। एंड ये वाला आर्मर कुछ ऐसा दिखता है, लाइक मुझे काफी डिफरेंट देखने को मिला। एंड ये आर्मर लिटरली काफी ज्यादा लुकिंग में भी ऑसम है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आया। बट मैं अपने बहुत ही खतरनाक बॉस के साथ फाइट करने जाने वाला हूँ, तो उसके लिए मुझे काफ़ी ज़्यादा बुलेट की जरूरत पड़ेगी। बट बुलेट बनाने के लिए गन पाउडर नहीं है, गन पाउडर बनाने के लिए अपने पास स्टफर नहीं है। तो स्टफर लेने फिर मैं चला गया लावा बैम में, जहाँ पर एक्चुअली भर भर के स्टफर मिलता है। तो मैंने ऐसे बहुत सारे स्टफर को कलेक्ट कर लिया। इसके बाद मैंने बहुत सारे गन पाउडर बनाए एंड फिर उनसे बहुत सारे एमोस बना लिए। एंड अभी तक अगर तुम वीडियो को देख रहे हो सब्सक्राइब तुमने नहीं किया ना भाई, तुम बहुत ज़्यादा हरामी हो, बता रहा हूँ मैं तुम्हें, तो सब्सक्राइब कर लो पहले। वैसे इन सब के बाद मैं इस खतरनाक टावर बॉस से लड़ने जा रहा था कि मुझे एक शाइनी पल देखने को मिल गया। लेकिन इसके नीचे देखो चमक रहा है कुछ, तो ये शाइनी है, बट लिटरली इसका लेवल 45 था, तो ये मेरे को वन शॉट कर सकता है। तो मैं तुरंत ही फिर संभल गया एंड यहाँ से निकल लिया अपनी जान बचा के। एंड अब मुझे इस पहाड़ को पार करना था, बट उसी सफर में मेरे को एक लार्ज फायर एग मिली, जिसको लेके वापस से मैं ऊपर की साइड चढ़ना शुरू कर दिया। एंड फिर फाइनली से मैंने पहाड़ को क्रॉस कर लिया। एंड दूसरा साइड था ये टावर, जो कि काफी खतरनाक है। एंड सी मेरे नीचे भाई एक ज्वालामुखी है जो कि बहुत गर्म है। बट फिलहाल हमें इस टावर के अंदर जाना है, so let's go guys. By the way tower के अंदर जाने के बाद मुझे टावर को बहुत देखने को मिला, जो कि काफ़ी ज़्यादा ही खतरनाक लग रहा था। एंड ये बंदा लिटरली भाई देखो पैर कैसे मारा ज़मीन पे। एंड ये एक बहुत ही पावरफुल इलेक्ट्रिक टाइप बॉस है, जिसके पल ही कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है। तो फिर क्या था, इतना अपने पल को बाहर निकाला and I don't know why but ये बिल्कुल गार्चोम्प का इलेक्ट्रिक फॉर्म लग रहा है। <laughs> मैं देखो तुम तुम खुद बताओ ये गार्चोम्प नहीं लग रहा तुम्हें, बट जो भी ये कुछ ज़्यादा ही खतरनाक दिख रहा था। एंड फिर क्या था, एलेक्स है इसका नाम, ओ, मेरा नाम कॉपी कर लिया, जो भी है बाहर में जाए। इससे हमारी बैटल शुरू हो गई एंड मैंने इसके ऊपर डैमेज देना शुरू कर दिया। एंड फिर मैं तुरंत ही अपने पल को भी भेजा ताकि हम उससे बैटल कर सके। एंड मैंने इस बंदे को बहुत ज़्यादा डैमेज दी। एंड फिर अचानक से इसने कमांड अपने पल को मुझसे मारने के लिए, एंड ये मेरे ऊपर दौड़ पड़ा। भाई कितना खतरनाक दौड़ता ही है। बट जो भी हो फिर हमारी बहुत ज़्यादा बैटल चली एंड काफ़ी लंबी बैटल चली। एंड मेरी डैमेज पता नहीं इस पर लग नहीं रही थी, मैं मार रहा हूँ बट इस पर डैमेज नहीं पहुंची। एंड ऑल्सो तुम इसके एचपी देखो भाई, एक लाख तीस हज़ार, मेरे पुश्ते निकल जाएंगे इस एचपी को ख़त्म करते करते। बट फिर हमारी बैटल काफ़ी देर तक चलती है, जिसके बाद ये बंदा आसमान में जाके एक त्रिशूल बुलाता है एंड मेरे ऊपर मार देता है, जिससे मैं लिटरली बच तो जाता हूँ बट पता नहीं ये मुझे कैसे हिट करता है। लाइक मैं बचा तो था बट फिर उसने मुझे कैसे हिट किया, जिससे मैं बाल बाल बचता हूँ। एंड फिर हमारी बैटल कुछ और ज़्यादा लंबी देर तक चलती है, जहाँ पर मैं लिटरली इसे लो कर ही नहीं पा रहा था। एंड फिर काफ़ी देर के बाद इसने मेरी शील्ड वापस से तोड़ दी थी। एंड फिर ये आसमान में जाके वापस अपने त्रिशूल को बुलाता है एंड मेरे ऊपर मार देता है। एंड इस बार लिटरली पूरा हिट होता है मेरे पे एंड मैं लिटरली वन शॉट किल हो जाता हूँ।
भाई ये बंदा कुछ ज़्यादा ही ओवर पावर्ड है एंड इसको हराने के लिए हमें बहुत ज़्यादा ग्राइंडिंग करनी पड़ेगी, बट वो सब करेंगे हम 400 डेज में। फिलहाल ये वाली वीडियो तो यहाँ पर ही आई गेस इनफ होगी गाइस। हमने इस वीडियो में काफ़ी कुछ किया। एक्चुअली हमने तीन बेसेस बनाए अपनी ब्रीडिंग के लिए, केक फार्म, अपनी माइनिंग वाली दो तो बेसेस एंड ऑल्सो अपना मेन बेस जो कि फिलहाल काफ़ी औसम है। बट नेक्स्ट वीडियो में मैं इसे और भी ज़्यादा अपग्रेड करने वाला हूँ एंड ऑल्सो हमें उस खतरनाक टावर बॉस को भी हराना है एंड बहुत से लेजेंडरीज को कैच भी करना है नेक्स्ट एपिसोड में। सो गाइस अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना। So let's bye guys, meet you again in next video.